जिस महीने के साथ देवगुरु बृहस्पति का परिवर्तन जुड़ा हो, जहां गुरु और राहु का चांडाल दोष बनने वाला हो, जिसकी चर्चा चहुं और है। इसी के साथ 14 अप्रैल 2023 से जब सूर्य एवं राहु का ग्रहण दोष भी बन जाए, बुध राहु का जड़त्व दोष भी सामने हो, परंतु इसके उलट जब गोचरीय व्यवस्थाएं शश एवं मालव्य योग निर्मित कर रही हों, देवगुरु बृहस्पति जब तीनों ही त्रिकोण पर अपने नियंत्रण को स्थापित करने वाले हों, तो उस महीने का मासिक राशिफल अप्रैल 2023 के 30 दिनों का पूरा ही चर्चा वृतांत लेकर हम यहाँ सिंह राशि के जातकों के लिए उपस्थित हुए हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद आगे जुड़ी हुई चर्चाएं। दिनांक 2, 3, 4 एवं 29, 30 अप्रैल 2023 के साथ चंद्रमा का प्रभाव सिंह राशि स्थान में है। मन यहाँ 29 एवं 30 अप्रैल 2023 के साथ एक अलग मजबूती लिए हुए रहेगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का जो दृष्टि संबंध है वो यहाँ पर चंद्रमा के साथ में जुड़ा रहने वाला होगा। 2, 3, 4 ऐसी तारीखें हैं जहाँ मन को अस्थिरता की ओर जाने से बचाने का पूरा प्रयत्न करना आवश्यक। वहीं पर पराक्रम में केतु है। नैसर्गिक तौर पर आपके बल में वृद्धि है। जो कामकाज आप कर रहे हैं, भले ही कॉर्पोरेट कल्चर के साथ में हो या फिर प्रोफेशनल लाइफ में, नाम एक अलग ख्याति को केतु की इन स्थितियों की वजह से प्राप्त कर रहा है, परंतु भौतिकता भरे आकर्षण से दूर रहने की ज़रूरत रहेगी। सप्तम भाव में शनिदेव शश योग निर्मित कर रहे हैं, तो वहीं इनकी तीसरी दृष्टि यहाँ भाग्य भाव पर अपने नीचस्थ राशि स्थान पर रहेगी। शश योग जब भी सप्तम भाव में निर्मित होता है तो आप गौर करें कि ये तृतीय केंद्र है और जब भी शनिदेव यहाँ होंगे तो जो भी व्यापारिक स्थायित्व होता है, आपने कोई कामकाज की शुरुआत की, एक मोड ऐसा आता है जहाँ से स्टेबिलिटी बनने लगती है, मन स्थिर होने लगता है कि हाँ अब सही जगह है, और वहीं से गृहस्थ पक्ष का, व्यापारिक साझेदार का, जो जो एसोसिएट्स जुड़े हुए हैं उन सबका सहयोग प्राप्त होने लगता है। ये अवस्था शनिदेव की ऐसे आधार को निर्मित करती है। शुरुआत में देवगुरु बृहस्पति एवं सूर्य दोनों ही अष्टम भाव में रहने वाले होंगे, तो जो 22 अप्रैल 2023 तक का समय है वो विदेश संबंधी कार्यों से वृद्धि का प्रतिमान है।
जिस आधार की चर्चा, जिस युति योग की चर्चा बारंबार हो रही है, गुरु और राहु का चांडाल दोष, वो यहाँ नवम भाव यानी Singh राशि के जातकों के लिए भाग्य भावस्थ क्रम में रहेगा। इसकी भी हम बृहद चर्चा करेंगे कि ये प्रमुख तौर पर भयाक्रांत करने वाला आधार है या कुछ हद तक संभावनाओं का सूर्योदय भी लेकर आ रहा है। हालांकि शनिदेव की तीसरी दृष्टि बेहतर, परंतु संघर्षों की अदम्य ताकत देती है जब भी अपने नीचस्थ राशि स्थान पर रहे। ये भी एक कैलकुलेशन शुक्र मालव्य निर्मित कर रहे हैं। पंच महापुरुष योगों में से एक प्रमुख योग है मालव्य योग। जब भी उत्तरोत्तर बलि केंद्र में शुक्र ऐसी अवस्था के साथ में हो, नैसर्गिक तौर पर बलाबल में वृद्धि करने वाले होते हैं, तो वहीं लाभ भाव में मंगल हैं। अब गौर करें यहाँ कि बुध एवं मंगल इस तरह के साथ परिवर्तन में रहने वाले होंगे। मंगल पूरे ही महीने यहाँ मिथुन राशि स्थान में, तो बुध की अवस्था यहाँ मेष राशि स्थान में। एक ग्रह मंगल राशि स्थान में, दूसरा एक तरह से बुध राशि स्थान में। ये exchange communication plus IT field plus medical के साथ में एडवांस स्टडीज़ करने वाले महानुभावों के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर कहा जा सकता है। 6 अप्रैल शुक्र यहाँ वृषभ राशि स्थान में प्रवेश करेंगे। बुध की स्थितियाँ यहाँ महीने के द्वितीय प्रवास काल के साथ में एक तरह से वक्री आधार को भी प्राप्त करने वाली रहेगी। ये एक प्रिसाइज कैलकुलेशन है जो कि प्लेनेटरी अप्रोच के साथ चेंजेस में जुड़ी हुई। हम चर्चा की शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ में। यहाँ आप ये गौर कीजिएगा कि जो शुरुआती क्रम रहेगा इसमें 14 अप्रैल 2023 तक आत्मविश्वास में कमी रह सकती है। निर्णायक मौकों पर जो अपनी बात को रखना होता है उसके अंदर आप मन में उलझन महसूस करने वाले हो सकते हैं। इसके पीछे वजह ये है कि जो सूर्यदेव है प्रथम भाव के अधिपति, वो अष्टम भावस्थ क्रम में रहने वाले होंगे। तो जब भी ऐसी अवस्था होती है मन उलझनों का शिकार होता है। जैसे आपके सामने बैठा यह व्यक्ति कई बार भाषा की वजह से और साथ ही साथ इस अनिर्णय की वजह से कि एस्ट्रोलॉजिकल टर्मिनोलॉजीज़ के साथ जाना है या फिर भाषा को और अधिक सरल बनाकर पेश करना है, उसमें अपने एकांत में उलझन महसूस करता है। ठीक उसी तरह से आप भी निर्णायक मौक़ों पर यहाँ थोड़ी सी उलझन महसूस करने वाले हो सकते हैं। उससे आप संभलने का पूरा पूरा प्रयत्न करते चले जाइएगा। ये याद रखिएगा कि यहाँ कोई भी इंटरव्यू कॉल सामने निकल कर आता है, हम वहाँ श्रवणीय क्षमता जो है उसको बढ़ाकर चलने का पूरा पूरा प्रयत्न करें, उसके बाद में ही अपनी बात को रखने वाले हों। सूर्यदेव एवं गुरु दोनों ही यहाँ अष्टम भाव में शुरुआती तौर पर साथ में रहेंगे। ऐसे समय में व्यक्ति अपने मन की जो था है, यानी कि उसकी क्षमता क्या है, किस तरह से वो भटकाव से मुक्त होकर आगे चल सकता है, वो ताकत प्राप्त करने वाला होता है। उस एक मूल आधार को बनाकर रखिएगा। हालांकि एक प्रमुख बात यह भी है कि जब यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति पुनः पांचवी दृष्टि से प्रथम भाव को देखने वाले होंगे, इनकी दृष्टि में अमृत है। सूर्यदेव प्रथम भाव के अधिपति होकर भाग्य भावस्थ क्रम में रहेंगे, ग्रहण दोष बनेगा, चांडाल दोष निर्मित होगा, परंतु ये कैसे भूल जाएं कि देवगुरु बृहस्पति यहाँ प्रथम भाव को देखने वाले होंगे, प्रथम के अधिपति भाग्य में रहेंगे। आप लंबे समय से जॉब में एक्टिव नहीं थे या फिर कोई भी इंटरव्यू कॉल आया है, एग्जीक्यूशन हो गया है, मन में अभी भी डर है कि स्वीकारोक्ति होगी या नहीं, उन सारी ही घबराहटों से मुक्त होकर हमें यत्न प्रयत्न करने की आवश्यकता रहेंगी। वहीं से विजय पुनः उल्लिखित होती हुई प्रतीत होती है। ये स्पष्टता अपने साथ में आप ज़रूर बनाकर रखें। वहीं ये भी गौर कीजिएगा कि इस समय के साथ में चलते हुए आपको बारंबार अपने लिए कुछ भटकाव मिल सकते हैं। उन भटकाव से मुक्त होकर जो निर्णय ले लिया है वहाँ स्थिर रहने का प्रयत्न ज़रूर करें। हम बढ़ते हैं द्वितीय भाव की ओर। अब आप गौर करें कि जो धन और लाभ भाव के अधिपति हैं स्वयं बुध, वो यहाँ जड़त्व में रहेंगे, परंतु बुधादित्य योग भी बनेगा, बुध मंगल का परिवर्तन भी रहेगा। इसी वजह से जो फाइनेंशियल गेन की अप्रोच है वो एक कंसिस्टेंसी को लिए हुए है। आपका कम्युनिकेशन मोल्ड को एक्सेप्ट करके चल रहा है। हम एडामेंट नहीं हैं, हम रिएक्टिव नहीं हो रहे हैं, हम अगले के कटु संवाद को भी पचाने की ताकत रख रहे हैं इस महीने। ये एक प्रमुख बात है। परंतु जब भी बुध राहु का जड़त्व बनता है और धनेश जब भाग्य में हो राहु के साथ में, तो किसी के बारे में कोई सोच बना ली उससे व्यक्ति मुक्त नहीं हो पाता। आप इस बात पर बारंबार गौर कीजिएगा कि जो लोग इस महीने मिल रहे हैं, हम ये निर्णय लेने की तरफ नहीं जाएं, ये सही है, ये गलत है, इसके व्यक्तित्व की परिभाषा ये है, ऐसे लेबल्स आप वहाँ पर फ्रेम करने से बचिएगा। ये आपसे निवेदन करना चाहेंगे। पारिवारिक जनों के साथ भी इस महीने संवाद कौशल बहुत अच्छे से बनाकर रखें। हम ही सही हैं कि परिभाषाएं, उससे भी हटकर सिर्फ ये देखा जाए कि हम वस्तुतः आगे की इस यात्रा में किस तरह से खुद को देख रहे हैं संबंधों के साथ। संबंध वो थाती है जहां सही और गलत की परिभाषाओं से जीवन जितना मुक्त रहता है उतना बेहतर और शानदार प्रवृत्तियां निर्मित होने वाली होती है। इस एक बात को बारंबार अपने भीतर तक समाहित करके आप ज़रूर रखने वाले रहें। तो वहीं ये भी गौर कीजिएगा कि अटके हुए रुपए और पैसे में यहाँ इस महीने बहुत अधिक संभावनाएं नहीं है, परंतु उस व्यक्ति विशेष के साथ में चर्चा ज़रूर की जाए जिसके साथ में पैसा अटका हुआ है, जिससे कि आगे आने वाले क्रम में एक सार्थकता सामने निकल कर आने वाली ज़रूर रहे। बढ़ते हैं पराक्रम भाव की ओर।
अब ये एक विशेष स्थिति है। जो पराक्रम के अधिपति हैं शुक्र, वो स्वराशि स्थान में, कर्म भाव में, जब भी पराक्रम और कर्म का सामंजस्य बनता है, जो आपका पुरुषार्थ है उसके साथ में जब भी कर्म का आधार जुड़ता है, और जब केतु पराक्रम में हो, देखिए केतु एक तरह से ध्वज, शिखी, और वहीं पर संस्कृत में जिसका पर्याय विजय और विद्रोह का प्रतिमान है, यानी कि ध्वज, तो ऐसी अवस्था के साथ में जो कार्य लंबे समय से अटके हुए थे, वहां पुनः एक तीव्रता आती है। आपका पुरुषार्थ का बल नाम को स्थापित करता है। यहां उसी नाम की संज्ञा के साथ में चलते हुए आप जीवन को अप्रतिम प्रतिमान देने वाले हो सकते हैं। इसी समय के साथ में कोई प्रमोशन लंबे समय से अटकी हुई थी, गौर कीजिएगा कि जो 14 अप्रैल और 22 अप्रैल की तारीखें रहेंगी, उसके बाद में प्रमुख ग्रहीय व्यवस्थाएं यहां पराक्रम भाव के साथ में दृष्टि निक्षेपण करने वाली होगी। दृष्टि के साथ में बलाबल का आधार है। कोई व्यक्ति कहीं पर जकड़ा हुआ है परंतु उसकी दृष्टि के साथ में किसी के लिए आशीष है तो वो कृपा है। ऐसी ही अवस्था यहां साथ में निर्मित होती है और उसके साथ में आप बहुत गहराई से चलते चले जाइएगा। वहीं पर कोई भी एब्रप्ट चेंजेस आ रहे हैं, जो आपके साथ में सूचना मिली कि ले ऑफ जैसी पोजीशंस आ रही है, परंतु नई जॉब की अप्रोच सामने खड़ी हुई है, तो कई बार व्यक्ति खुद परिवर्तन नहीं करता, प्रकृति परिवर्तन करवाती है ऐसे संकेतों के माध्यम से। उस एक यात्रा के साथ में स्वयं को आप बहुत गहराई से जोड़ने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। यात्राओं में स्वास्थ्य का ख्याल रखें, तो वहीं इस पूरे ही महीने एक स्मार्ट वर्किंग अप्रोच आपके साथ बनी रहेगी। चतुर्थ की ओर हम बढ़ते हैं। यहाँ मंगल की स्थितियां, भूमि सुत भूमि भाव के अधिपति की स्थितियां, लाभ भाव में शुक्र का दृष्टि निक्षेपण एक तरह से जुड़ा हुआ, शुरुआती तौर पर देवगुरु बृहस्पति भी चतुर्थ भाव को देखने वाले होंगे। तो इस महीने के अंतराल में भूमि संबंधित कामकाज में आप किसी बड़े निर्णय की तरफ जाना चाहते हैं, कोई एग्रीकल्चर लैंड लिया है उसके अच्छे दाम मिल रहे हैं, सेल की तरफ जाना चाहते हैं, या फिर उसी एग्रीकल्चर लैंड के साथ कोई न कोई कामकाज की शुरुआत करना चाहते हैं, इनिशिएटिव लेने की रिक्वायरमेंट रहेगी। ये समय आपके लिए पैसिव इनकम सोर्सेस को जनरेट करने की पॉसिबिलिटीज को सामने रख रहा है। और जब विजय भाल पर तिलक लगाने वाली हो तो व्यक्ति वहां पूरी निष्ठा, आस्था एवं समर्पण के साथ में अपने भाल को आगे करने वाला रहे। विजय उसी का द्योतक मात्र है। और इसी एक अवस्था के साथ में आप चलते चले जाइएगा। वहीं मानसिक सुख में कमी है, क्योंकि शुक्र देख रहे हैं और मंगल भी एक तरह से शत्रु राशि स्थान में है, जहां से भी जो भी हासिल हुआ है उसके साथ में एक उलझन है, कैसे बढ़ेंगे, क्या करेंगे, ऐसी अवस्थाओं से स्वयं को संभालिएगा। माता के स्वास्थ्य को लेकर ठीक ठाक स्थितियां बनी हुई है। मेडिकल फील्ड में नेटिव के साथ में जुड़कर आप कोई भी एक तरह से इनिशिएटिव लेना चाहते हैं, यहाँ मन को स्थिर करके अपने साथ में बढ़ने की जरूरत रहेगी। इसी एक बात को अपने भीतर तक आप स्थापित करें। ये भी याद रखें कि इस समय के प्रवाह के साथ में चलते हुए आपके लिए यहाँ कुछ लोगों का विद्रोह आ सकता है। जिस कामकाज में आपकी जड़ें जमी हुई है वहां विद्रोह आता है तो व्यक्ति किंचित परेशान हो उठता है, उससे स्वयं को आप संभालिएगा। इस यात्रा को बढ़ाते हैं पंचम भाव की ओर। शिक्षा संबंधी स्थितियों में इस समय को बेहद शानदार कहा जा सकता है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि यहाँ एक तरह से अपने मूल त्रिकोण के साथ जुड़ी रहेगी। इसी वजह से आपकी ऊर्जा ऐसे क्षेत्र विशेष में देखते ही बनती है। वहीं दूसरे क्रम के साथ में आप ये भी गौर कीजिएगा कि यहाँ पर आपका जो कैलिबर का बेस है वो आपको पूरे तरीके से सपोर्ट करने वाला रहेगा, परंतु मन की थाह लेने के बाद में कर्म के प्रति जागरूक होकर वहां अपनी निष्ठा को प्रदर्शित करने की भी आवश्यकता है। ये याद रखें कि जो महिलाएं संतान सुख की ओर अग्रसर हैं उनके लिए 22 अप्रैल 2023 का जो समय अंतराल आगे की ओर बढ़ने वाला होगा, मन को पूर्णतया संतुष्टि एवं स्थिरता के एक रूपक को देने वाला होगा। और इसी के साथ में आप लिटरेचर संबंधी अप्रोच के साथ में, आप यहां मेडिकल संबंधी अप्रोच के साथ में स्वयं के जीवन को, जीविकोपार्जन को, स्वयं की शिक्षा को जोड़ना चाहते हैं, वो धागे आपको मजबूती दे रहे हैं जो मन के भीतर उलझे हुए थे, अब उनकी स्पष्टता इस यात्रा को आगे लेकर चल रही है। और वहीं बारंबार ये याद रखिएगा कि जब सुयश का सागर जब व्यक्ति के साथ में विद्यमान हो तो उसकी एक एक बूंद महत्वपूर्ण होती है। जब यश पूरे तरीके से कीर्ति को बढ़ा रहा हो तो व्यक्ति कृतज्ञता के साथ में उसको अपने साथ में लेकर चलने वाला हो। ये समय मान सम्मान का है, ये समय आपके भीतर की कृतज्ञता को जागृत करने का है, ये समय कुछ ऐसे कार्यों के संपादन की तरफ आपको लेकर जा रहा है जो लंबे समय से अटके हुए थे, वहीं पर अपनी पूरी ऊर्जा के साथ में आप चलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। और ये याद रखिएगा, स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हुए अप्रोच के साथ में यदि आप जुड़े हुए हैं तो वहां पर गुरु राहु का चांडाल दोष प्रभावी है। जहां आपने अपनी कैलकुलेशंस को एक बार निर्धारित कर दिया वहां से कुछ और सोचने की जरूरत नहीं है। ये बात आप जरूर याद रखें। वहीं संतान पक्ष के साथ ये समय ठीक ठाक बना हुआ। षष्ठ भाव की ओर इस यात्रा को हम लेकर चलते हैं तो ये याद रखिएगा कि स्वास्थ्य में गैस्ट्रिक ट्रबल और साथ ही साथ में जो नीज को रिलेट करती हुई प्रॉब्लम होती है वो सता सकती है। एक महत्वपूर्ण बात और, किसी भी तरीके की शल्य चिकित्सा की ओर आप जाने की तैयारी कर रहे हैं और लंबे समय से वो कार्य अटका हुआ था, मन के भीतर भय था, भय की दीवारों को गिराकर अब आगे बढ़ने की जरूरत है। सूर्यदेव अष्टम से नवम की यात्रा तय करेंगे, शनिदेव षष्ठ से सप्तम की यात्रा जनवरी में ही अब तय करने की ओर लगातार चल रहे हैं। इसी वजह से भय के भटकाव को हटाकर स्वयं के मन के भीतर एक आत्मविश्वास को सिंगारूढ़ करने की जरूरत रहेगी।
और वहीं आप ये भी याद रखिएगा कि जो फाइनेंशियल बर्डन्स बने हुए थे, बिजनेस अब उस लेवल की ओर पहुंच रहा है जहां से आप अपने आर्थिक भार को घटा रहे हैं। जब किसी भी कामकाज के अंदर एक ब्रेक इवन निकल कर आता है तो व्यक्ति इवन से इवन की और एक पॉजिटिव अप्रोच की ओर ही बढ़ने वाला होता है। ये जो एक ताकत है, ये जो शक्ति संवर्धन है आपके साथ में बना हुआ है। और इस बात को भी इंगित करने की जरूरत है यहां पर कि शत्रु पक्ष हावी नहीं है, परंतु मन के भीतर जो कई बार ऐसी बातें निकल कर आती है, बहुत वर्षों पहले समाप्त हो चुकी थी, आज वो पुनः मन के साथ में खड़ी हुई है। ऐसी अवस्थाएं कई बार रहती है जब भी गुरु राहु का चांडाल दोष बने और चार दस का संबंध उनका रोग भाव के साथ में बनने वाला हो। सप्तम भाव व्यापारिक जीवन के अंदर एक अलग उम्मीद बसेरा अपना लेकर चल रही है। और वहीं ये याद रखिएगा कि गृहस्थ पक्ष के साथ में भी एक अनूठा तारतम्य बना हुआ है। हमने जहां हाँ कही अगले ने उसको स्वीकार किया, हमने जहां ना कही अगले ने उसको स्वीकार किया, हमने भी अगले की बात को स्वीकार किया। गृहस्थ जो कि यू प्लस ए पर चलता है, the more you understand the less you adjust and the more you adjust the less you understand. ये जो एक अप्रोच रहती है, इसके साथ में आप स्वयं को पूर्णतया संभालने का पूरा पूरा प्रयत्न करते चले जाइएगा, ये निवेदन आपसे करना चाहेंगे। और वहीं ये भी याद रखिएगा कि यहाँ पर आपके लिए बिजनेस पार्टनरशिप में ठीक-ठाक स्थितियाँ एक तरह से निर्मित है, उसके साथ निरंतर बढ़ा जा सकता है। अष्टम की यदि हम यात्रा को तय करते हैं तो ये स्पष्टता अपने साथ में रखने की ज़रूरत रहेगी कि यहाँ जो अष्टम में देवगुरु बृहस्पति शुरुआती तौर पर रहने वाले होंगे, रिसर्च संबंधी कामकाज में एक बेटरमेंट के लेवल को लेकर आते हैं। इसी के साथ में यहाँ विदेश संबंधी कार्यों में यदि आप रिसर्च और एनालिटिक्स या फिर डेटा साइंसेस के साथ में जुड़े हुए हैं, कोई भी नया प्रतिमान हासिल करना चाहते हैं, उस और आप बढ़ने वाले हो सकते हैं। वहीं ये याद रखिएगा कि जिस हुनर को आपने लंबे समय से मांझा है, अब वो ही हुनर आपको और अधिक आगे बढ़ाने की तैयारियों के साथ में लेकर चल रहा है। वहीं जो पेट से संबंधित समस्याएं होती है, अब उसमें आप धीरे-धीरे निजात पाने वाली अवस्थाओं में 22 अप्रैल 2023 के बाद रहेंगे। प्रमुख चर्चा नवम भाव की। याद रखिएगा कि यहाँ आध्यात्मिक तीव्रता आपके साथ में बहुत गहराई से बनी हुई है, परंतु गुरु राहु के चांडाल दोष की वजह से उस आध्यात्म को भीतर तक महसूस कर पाना संभव नहीं। आध्यात्मिक स्थितियां ये दर्शाती है कि जहां परेशानी आई वहां गहरे से सोचो, हाथों हाथ कंक्लूजन की तरफ मत पहुंचो। जब ये गहराई भीतर आती है तो व्यक्ति स्थिर होता है। जीवन में कितने डर आए, कितने डर गए, परंतु 90% डर के सिरे सिर्फ डर के रूप में ही थे, एग्जीक्यूशन के रूप में नहीं थे। परंतु डरे हम कितने।
ऐसी ही अवस्था से खुद को बाहर निकालने की ज़रूरत यहाँ पर है। बचपन की कोई भी ऐसी घटना याद आती है जहाँ भयभीत बहुत ज़्यादा थे, आज उस पर हंसी आती है। युवावस्था में जो कामकाज में गलतियाँ हुई उसको लेकर उस समय कितने डर थे और आज यूँ लगता है कि वो बातें गौण थी, निरर्थक थी। यही भय के सिरे हैं, उससे मुक्त रहिएगा। वहीं भाग्य के साथ में कहीं ना कहीं जो एक तारतम्य होता है उसमें कमी रह सकती है, इस बात पर गौर करें। सूर्यदेव जब भी उच्चस्थ आधार के साथ में हो तो अपने भीतर की जो व्यक्ति मूल प्रकृति है उसको जानने का प्रयास कर पाता है। राहु वैसे भी अंतर चेतनाओं तक व्यक्ति को पहुंचाते हैं, the in depth approach of subconscious level. और उसी के साथ में जब भी सूर्यदेव का आधार होता है तो व्यक्ति अपने आत्मा के दीप्त आधार को देख पाता है। वहीं से आप निरंतर आगे बढ़िएगा। हायर एजुकेशन के साथ में डिसीजन में इस महीने थोड़ा सा रुक कर चलने का यहाँ सूर्य प्रधान राशि के जातक प्रयत्न जरूर करें। और वहीं दशम भाव मालव्य निर्मित कर रहा है। शुक्र जब भी ऐसी अवस्था के साथ में होते हैं तो व्यक्ति भौतिक संसाधनों की उपलब्धता के साथ में जीवन की संतुष्टि को देखने वाला होता है। वो किसी भी डिसाइसिव प्रेजेंटेशन की तरफ हो, अपनी बात को रखने की तरफ हो, बात को रखने के साथ में सिचुएशंस को ऑब्जर्व करना है, भावी भविष्य की संभावनाओं को दिखाना है, भूतकाल के बेहतर अनुभवों को भी सामने रखना है, जो जनता सामने है उसके साथ में संवाद कौशल में अपने भीतर के तत्व को भी रखना है, कुछ नएपन के साथ में भी जीवन को उजागर करने की एक थाती को रखना है। ऐसी स्थितियां जब बनती है तो व्यक्ति उत्तरोत्तर बलि केंद्र में शुक्र के आधार को प्राप्त करता है। आप टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में हैं, आप क्रिएटिव फील्ड के साथ में हैं, आप कोई भी ऐसे क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़े हुए व्यक्ति विशेष हैं जहां पर आपको बारंबार अपने संवाद कौशल को, अपनी बॉडी लैंग्वेज को, अपनी बात को रखने के तरीकों के साथ में चलना होता है। वहां पर शुक्र की प्रधानता बारंबार है। हम बारंबार आपसे कहते आए हैं कि हम तक पहुंचने से पहले अपने मन तक पहुंचे, और जब मन तक व्यक्ति पहुंचता है तो शुक्र की ऐसी अवस्था उस व्यक्ति को एक अलग ताकत देने वाली होती है। वहां से आगे बढ़ते चले जाइएगा। लाभ भाव के मंगल भले ही पुण्य फलों का उदय नहीं करें, परंतु प्रत्येक क्षेत्र के अंदर अपनी जो प्रेजेंस होती है उसको एस्टेब्लिश करने की एक अप्रोच जरूर बनाते चले जाते हैं। वो एक बात अपने साथ आप जरूर स्थापित करते चले जाएं, यानी सर्वांगीण लाभ के स्वरों में वृद्धि। द्वादश की यदि हम चर्चा करते हैं तो शुरुआत में देवगुरु बृहस्पति अपने उच्च राशि स्थान को देखने वाले रहेंगे और उसके बाद जब देवगुरु यहाँ भाग्य भाव प्रवेश कर जाएंगे तो यहाँ आप खर्चों पर नियंत्रण रखने का प्रयत्न कीजिएगा। जो खर्चे लंबे समय से रुके हुए थे आकस्मिक तौर पर सामने आ सकते हैं, वहीं से स्वयं को संभालने की पूरी पूरी आवश्यकताएं रहेंगी। ये एक बात भीतर तक आप स्थापित करके ज़रूर चलें। तो वहीं कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में रिलीफ की जो अटमोस्ट प्रोबेबल अप्रोच है वो बनी हुई, ये भी एक बेहतरी है। तो ये था Singh राशि के जातकों के लिए अप्रैल 2023 का मासिक राशिफल। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं आपका कोटिशः आभार।